हेलो एवरीवन वेलकम बैक इन एग्री अब्डेट्स तो दोस्त काफी सारे डाउट्स आ रहें आप सभी के जीवी प्यूटी यूजिक काउंसलिंग की 24 प्रिफरेंस को लेकर मैंने आपको last video information दे दिया था कि आपका counseling आठ नॉबर तक चलने वाला है इसलिए आपको आराम से बिल्कुल सोथ समझ के 24 प्रिफरेंस करनी अपने rank recording ठीक है तो काफी लोग ऐसे हैं जो पहले आगे प्राइस फिलप कर लिए हैं मेभी उनको आगे मिल जाए कोर्स ठीक है तो लेकिन उसके बहुत भी आप लोग इस बात को फॉलो नहीं किये और mistake करके फिर आप मेरे पास ही आ रहे हो ठीक है गलत बात है अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो यार मैं जो बता रहा हूं आप उसको अच्छे से फॉलो कर लिजेगा क्योंकि अभी आठ नॉमबर तक वीडियों के description में comment box में आपको online counseling की link मिल जाएगी link open करते ही आपके सामने एक ऐसा page open होगा ठीक है यहां पर तो यह जब page open होगा तो आपको यहां पर क्या करना simply यहां पर दो option दिए गए apply for online counseling यूजी फर्स राउंड का यूजी या फिर यूजी जो भी है आप उसको open कर लिजेगा ठीक है second option यहां पर open होगा आपकी registration ID और password कर ठीक है यहां पर अपना पास्वाड करके अपनी जो प्रोफाइल उसको open करके counseling को स्टार्ट कर सकते हैं ठीक है अगर आप अपना 24 फिलिंग में counseling स्टार्ट करने से पहले यह यहां पर इसको forget करके इसको recover भी कर सकते हैं ठीक है तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं जैसे कि मेरे पास किसी बंदे ने मुझे अपनी बहुत पहले थैंक्यू उनको क्यों आपकी मेरे पास जो पहले थे बहुत सारे लोग के आईडी थी लेकिनों 785 प्लस थे सो इस वजह से मैं वीडियों क्रियेट नहीं कर पा रहा था बट फिर भी मुझे मिली यह और चलिए इसको open कर तो जैसे login करते हो आपके सामने आपकी पूरी profile open हो जाती यहां पे तीन स् करनी है तो यह पूरी प्रोसेस आपको कंप्लीट करने के बाद आपकी कंप्लीट मानी जाएगे तो उसको करने से पहले आपको मैं सजेशन देना चाहता हूं ठीक है च्वाइस विफ्रेंसम को open कर लेते हैं उसको start करने से पहले हम आपको यहां पर आइडिया दे रहे हैं क गरिफली रीड करके इसको देख लीजेगा क्या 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 चाहिए आप मेशन केगी उसको पढ़ लीजेगा ठीक है तो पहले पॉइंट है कि चूज और च्वाइस वन्स फिल और एनी राउंड ऑफ कांसलिंग कैन नडवी चेंज डिरिंग इस राउंड आप कांसलिंग ए एक बार कांसलिंग में जो भी चॉइस प्रफरन्स आपने चूज रिया उसको बाद में आप करने के बाद लाड चेंज नहीं कर सकते हैं मेंशन किया गया कि आप अगर जो 500 रुपे कांसलिंग फी पे करते हैं वो जो कि नॉन डिफंडेवल फी है इसको देख लिए गा कि वो पैसा आपको रिटर्न नहीं हो ठीक है आपका जो फी है वो रिटर्न नहीं होगा सीट अलॉट होने के बाद आप कॉलेज में से बीटेक फूटेक में 48,741 यह फर्स्ट सेमेस्टर का फी है बीवेसी में पूरा एनुवल चार्ज लगता जो की 1,606,8551 है तो ऐसे करके आप अपना कोर्स का समेस्टर वाई आ फिर एनुवल वाई फी देख सकते हैं ठीक है कुछ और चीज यहां मेंशन की कि आप इसक पहली में है कि लिस्ट आप च्वाइस अवेलबल फॉर यू एंड यहां पर इस बार का कुछ एरो देखने को मिलेंगे साइड में फिर उपर नीचे तो यह सब चीज़े बहुत लोग को समझ में नहीं आती ठीक है अभी आपको करना क्या है जैसे कि मैं यहां पर टच करता इस चीज़े गाए झाथ दो पहले आप इस और चीज़ेगा यह नहीं होटा है कि यहीं पे आपको इसको शेव करना होता थी के आप आराम से अपने राक एकोडिक्स पहले बता दिया है जो आपको लगे कि इस रैंक पर मुझे यह कोर्स मिल जागँ तो पहले आप उसी को च्छाइस कीजेगा ठीक है यह नहीं कि पहले आपका 500 रैंग है तो आप पहले बेज़ी अगरिकलचर ही चूछ कर लें उसके बाद सफीरीज ठीक है आपको मिल जाएगा 500 रैंग मालों एक ग्जामपल बतारों सफीरीज तो मिल जाएगा अपने पहले रैंग पे बीएसी करनी चाहिए या फिर यह कोर्स मुझे लॉट हो जाएगा तो वहीं चीज आप वहां पर कीजिएगा ठीक है तो आज यह देख लेते हैं सबसे पहले करना क्या आपको अगें यहां पर मैंने बियर सी ऑनर्स अगरिकल्चर कर लिया है आपको डिरेक्ट सिंप्ली आइकन पर क् यह उप्शन फिर यहां पर क्लिक किजेगा तो डिरेक्ट आपका जो च्वाइस आपने पहले फिलप किया वह इसमें आकर सेफ हो जाएगा ठीक है यानि कि पहले नमबर पर वह चीज आ जाएगी सेकेंड आपको फिर से वंचीज करनी है जैसे मैंने ब्यस्याइज चूज क ठीक है ठीक है अगेन मैं यहाँ पर ब्यफ्र चूज करता हूं ठीक है यहाँ पे फिर से आपको इस वाले आइकोण손स करने ठीक है इस वालिक करने पर धी जो जो बैफ्र City वह आपका इस्वाले ब्लॉक में आकर सेव हो जाएगा ठीक है तो छलिए इसको भी देख लेते है ठीक है तो ये भी देखिए इसमें आगया अब यहाँ पे आपको किवल दो कोर्स देखने को मिलेंगे BVSC और Community Science ठीक है अब इस बार हम फिर से इसको open करते हैं और Community Science को चूज कर लेते हैं क्योंकि मुझे पता है कि 191 या फिर जो भी इनका rank है उसके according इनको BVSC नहीं मिल पाएगा और BVSC-AZ मिल जागा BVSC-AZ को इस सेकेंड rank पे prefer करते हैं तो maybe इनको BVSC-AZ मिलने भी काफी time लग सकता है ठीक है अगेन ये course चूज करने के बाद आपको simply इस icon पे click करना है ठीक है यहाँ पे click करते हैं फिर से यह इसमें आज आएगा अगेन आप BVSC जो आपको लगे वो चूज करके यहाँ पे choice preference order अपने prefer कर सकते हो ठीक है अब जो हमने choose किया जो हमने preference है वो यहाँ पे आपको इस block पे choose करने पे show हो जाएगी जैसे कि हम आपको दिखा दें आपको देश होते हैं यहाँ पर BVSC ओनर्स अग्रिकल्चर BVSC चार मैंने चूज किये हैं इन चारों में से इनको BVSC ओनर्स अग्रिकल्चर मिल जाएगा इनके rank एक इनका rank है 200 कुछ प्लस में है इनको BVSC नहीं मिलेगा इसलिए मैंने सुथा लास्ट में किया है और वैसे भी अगर यह BVSC फर्स्ट में करते हैं चाहिर सी बात है BVSC मिलना है नहीं BVSC ओनर्स अग्रिकल्चर मिलना होता सेकेंड में फिल करने पर वह भी इनको बहुत लेट से मिलता है में भी मिल भी नहीं सकता था ठीक है यूंकि यह सीटे बहुत कम है ठीक आप कैटेग्री वाइस दिखो कि तो सीटे बहुत ही जादे कम है इस सब चीजों को करने के ठीक है अगर आपको अभी लगता है कि आपको कुछ मिस्टेक हुई है कुछ इडिट करना है फिर चौइस उपर नीचे करना है आप दो ऑप्शन है ठीक है आप च्वाइस प्रिफ्रेंस इससे उपर और नीचे कर सकते हैं या फिर आपको बैक आगे आप फिर से यहां पे प्रिफ्रेंस करनी है तो जितने भी कोर्स यहां प्रचूच की है उतनी बार यहां पर टैब कीजिएगा इस वाले ऐरो पर आपका पूरा कोर्स आपके लेस्ट में आ जाएगा और फिर से आप अपनी चौइस प्रिफ्रेंस कर सकते हैं लेकिन आपको सेव नहीं करना है आपको डॉकूमेंट्स अप्लोड करने का यहां पर ओप्शन आ रहा है ठीक है अपनी यहां पर देख से तो क्या का डॉकूमेंट्स में आपको अलगने वाला है डॉमिसाइल सर्टिफिकेट जो बहुत ही मोस्ट इंपोर्टन चीज़ आप सभी लोग के लिए हाई स्कूल अगर अपना माक्स कर सकते हैं ठीक है जो जो इंपोर्टन चीज़ है में तीन चीज़े है नुमिसाइल और टेन ट्वल्ट का माक्स के ठीक है यहां पर आप लोग देख लिएगा केवल 512 के अंडर में पीडिया फॉर्म में इसको अपलोड करना है ठीक है तो इस बात का ध पांसो बारे सबी कम होना चाहिए ठीक है और एक चीज़ और कि यह यहां प्लोड और डोकुमेंट्स विच अपली केवल आप्र मर्जिन इन सिंगल फाइल स्टीक है तो सिंगल फाइल में यहां पर मर्च करने के बाद जो भी आपका डॉकुमेंट से उसको सारे पीडिया को एक ही यानि कि जो भी डुमसाइल है 1012 का सर्टिफिकेट है उसको एक ही पीडिया फॉर्म में सेप करके पूरी चीज मक्सिमम टू एंबी में आप यहां पे उसको फिर से री अप्लोड कर जाएगा ठीक है अगिन आप पॉसीट को शेप करने के बाद आपके सामने फिप्टिन सो रुपए जो आपका कोड्स का फी है वो पे करने को आज आएगा तो यहां पर आपकी काउंसलिंग पूरी कंप्लीट होती है में प्रॉब्लम्स कहां प्याती में प्रॉब्लमस आती है आपको 24 जो मैंने आपको अक्स्प्लेइन कर दिया फिर भी आपको कोई प सकते हैं जो भी प्रॉब्लमस होगी और हाँ यह आपना पेडिया फॉर्म में इस डॉकुमेंट को अप्लोड कर दिजेगा उसके बाद सेव करने के बाद 500 रुपए यहां पर आपको फीपे करनी है वो कर लिजेगा काउंसलिंग आपको कंप्लेट हो जाएगी ठीक है तो थैंक्यू पर वसिंग मिल देने वडियो में थैंक्यू सो मच